दोस्तों, स्वागत है आपका IAS PCS ACADEMY में और आज हम करेंगे PRACTICE SET 21। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, बुद्ध को निर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ? तो बुद्ध को निर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ? ये कुशीनगर में। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने स्कोर को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। चलिए दो नंबर क्वेश्चन देखेंगे, माफ़ कीजिएगा। गुप्त वंश के बाद ईसा की छठी सदी के मध्य ने पंजाब पर वर्चस्व स्थापित किया। तो किन्होंने पंजाब पर वर्चस्व स्थापित किया? हुणों ने। चलिए तीन नंबर देखेंगे, कौन सा युद्ध यहाँ पर होगा निर्णायक था और उसने उत्तर, उत्तरी भारत में मुस्लिम प्रभुत्व की नींव रखी? तो कौन सा था? तराइन का द्वितीय युद्ध। चलिए चार नंबर, 1206 में भारत में तुर्कों, भारत में तुर्कों, तुर्की शासन की नींव रखी। तो किसने रखी थी? ये रखी थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। पानीपत का प्रथम युद्ध, तो पानीपत का प्रथम युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में लड़ा गया था। चार नंबर देख लेंगे, सॉरी पाँच नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन नेतृत्वहीन आंदोलन था? तो जो पाँच नंबर है उसका भारत छोड़ो आंदोलन। सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे, गांधी ने को साबरमती आश्रम से दांडी की ओर चलना शुरू किया, तो वह कब था? ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपको आना चाहिए। ये 12 मार्च थी, 12 मार्च को, 12 मार्च 1930 को इन्होंने दांडी मार्च प्रारंभ किया था। आठ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और देखेंगे कि बंगाल का विभाजन कब घोषित किया गया? तो जो बंगाल का विभाजन है वो 19 जुलाई 1905 को घोषित किया गया। नौ नंबर, लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार निम्न में से कौन हुआ? तो जो प्रथम शिकार है लॉर्ड डलहौजी का वो था सतारा। इसका क्रम भी पूछ लेते हैं तो आपको वो क्रम आना चाहिए, आप अपनी पुस्तकों से देख सकते हैं। दस नंबर, अट्ठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता विद्रोह में भाग लेने वाले प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? तो इसमें बेगम हजरत महल थी। दस का डी। ग्यारह नंबर, पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा कितना है? यह क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो जो ये है 2.4%।
चलिए सफ़ेद रेगिस्तान, बारह नंबर देखेंगे, सफ़ेद रेगिस्तान के भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? तो यह कहाँ पर स्थित है? यह गुजरात में। कक्षकरण शायद इसी को बोलते हैं, इसी को सफ़ेद रेगिस्तान बोलते हैं। तेरह नंबर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शहर निम्नतम भूकंपीय क्षेत्र है? तो वह है रायपुर, छत्तीसगढ़। भारत के कुछ भागों में मिट्टी का रंग लाल होने का कारण क्या है? तो उसका कारण है फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति। चलिए पंद्रह नंबर देखेंगे, और आप प्रैक्टिस करते रहिए क्योंकि अब समय बहुत ही कम बचा हुआ है और पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आपके भले सेंटर दूर गए हों, आप लोग बस लगे रहिए, अभ्यास करते रहिए। चलिए पंद्रह नंबर देखेंगे, डिगबोई खानों में से निम्न में से कौन सा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो डिगबोई में क्या पाया जाता है? वो है पेट्रोलियम। सोलह नंबर, भारतीय अर्थव्यवस्था व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो जो प्राथमिक सेक्टर, द्वितीय सेक्टर, तृतीय सेक्टर, तो प्राथमिक सेक्टर में कृषि आती है और द्वितीय में आते हैं उद्योग और उद्योग, लौह उद्योग टाइप के, और तृतीय सेक्टर में आते हैं जैसे बैंकिंग हो गया और बी पी ओज हो गए, ये तृतीय सेक्टर में आते हैं। तो जो प्राथमिक सेक्टर है वो, वो है आपका कृषि से और कृषि से संबंधित तमाम गतिविधियां जैसे मुर्गी पालन और आपका डेयरी फार्मिंग, ये सब प्राथमिक सेक्टर हैं। चलिए सत्रह नंबर देखेंगे, एसबीआई के उस अग्रणी व्यापक डिजिटल उत्पाद का नाम क्या है जिसे विश्व की नवीनतम डिजिटल प्रौद्योगिकियों का प्रयोग करके बनाया गया है? तो वह है आपका YONO, you only node one. ये जिन लोगों के एसबीआई में खाते हैं उनको पता होगा कि ये ऐप एसबीआई वाले डाउनलोड करवा रहे हैं यूनो। जैसे गूगल पे और इस तरह की चीज़ें हैं, फ़ोन पे, उसी तरह का ये you, YONO app भी है। चलिए अठारह नंबर देखें, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत जोखिम कवरेज कितना है? तो जोखिम कवरेज है टू लाख, टू लाख। चलिए उन्नीस नंबर देखें, काले धन पर विशेष जांच दल एसआईटी जिसने तेरह लाख से अधिक के नकद के लेन देन पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की थी के अध्यक्ष कौन थे? तो जो उन्नीस नंबर है उसके अध्यक्ष थे एम बी शाह। बीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के निर्भया फंड के तहत कितने शहर शहरों को सुरक्षित बनाने के लिए उनतीस सौ उन्नीस करोड़ रुपए की परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है? तो जो बीस नंबर है उसका जो सही आंसर है वो है यहाँ पर तीन शहरों को, सॉरी आठ शहरों को।
चलिए 21 नंबर, इनमें से कौन सा देश लोकतांत्रिक देश नहीं है? 21 नंबर में लोकतांत्रिक देश चीन नहीं है, यहाँ कम्युनिस्ट शासन है। 22 नंबर देखेंगे, आपातकालीन या आपदाओं के मामले में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी निधि का उपयोग किया जाता है? तो वो है कंटीजेंसी फंड, यानी कि आकस्मिक निधि। ये अभी यूपीपीसीएस के इसका अनुच्छेद पूछा गया है। चलिए तेईस नंबर देखेंगे, राजनीतिक स्पेक्ट्रम में किस दल को क्रांतिकारी सोशलिक सोशलिस्ट पार्टी संबंधित है? तो वह है वामपंथी। चलिए चौबीस नंबर देखेंगे, राजनीतिक नेता प्रेम सिंह तमांग निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से संबंध रखते हैं? तो वह है सिक्किम। पच्चीस नंबर, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? तो वह है उन्नीस सौ इक्यावन में नौवीं अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया था। चलिए छब्बीस नंबर, विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को कहा जाता है। तो विद्युत आवेश के प्रवाह को कहा जाता है विद्युत धारा, माफ कीजिए, को कहा जाता है विद्युत धारा। चलिए सत्ताईस नंबर, वायु के संपर्क में आने पर चांदी के बनने का के कारण काली पड़ जाती है। तो किसके कारण काली पड़ जाती है? A G S S three, A G two S, A G two S है। अट्ठाईस नंबर देखेंगे, डीएनए के वाटसन एवं क्रिक मॉडल है तो निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? तो यहाँ पर अट्ठाईस में असत्य पूछा गया है, तो इसमें यह है कि तीन हाइड्रोजन बंधों के द्वारा थायमिन के साथ एडेनिन संगठित हो सकता है और दो हाइड्रोजन बंधों के द्वारा साइटोसिन के साथ ग्वानिन संगठित हो सकता है। यह कथन गलत है। चलिए उनतीस नंबर देखेंगे, निम्नलिखित में से जन्मजात रोग प्रतिरोधिता का शरीर क्रिया रोधी बनी चुनिए। तो कौन सा रोधी है यहाँ पर? आपका आमाशय से अम्ल। चलिए तीस नंबर, एक भ्रूण में एक भ्रूण जिसमें पिता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त हैं से विकसित होता है, तो क्या विकसित होता है? ये विकसित होती है लड़की।
चलिए आगे बढ़ेंगे और उसी में हम तीस क्वेश्चन को और जोड़े दे रहे हैं। बस आप इनकी प्रैक्टिस करते रहिए, चलते फिरते जब आपके पास खाली समय हो तब आप इनको सुनिए, देखिए और देखना, इससे ज़रूर क्वेश्चन फंसेंगे आपके एग्ज़ाम में। तो चलिए यहाँ पर फिर पहला क्वेश्चन देखेंगे। 1878 में अंग्रेज़ों ने पहली प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की, तो ये कहाँ की थी? ये की थी कलकत्ता में। और प्रिंटिंग प्रेस का जो आविष्कार हुआ था वो हुआ था 1440 ईस्वी में। चलिए आगे बढ़ेंगे। गोहाना में किले का निर्माण किस राजा के द्वारा हुआ था? तो यह हुआ था पृथ्वीराज तृतीय के द्वारा। चलिए तीन नंबर देखेंगे। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 1526 में प्रसिद्ध लड़ाई कहाँ लड़ी गई? तो वह लड़ाई लड़ी गई थी पानीपत में। चलिए, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे स्वामी राजा राम मोहन रॉय, सॉरी राजा राम मोहन रॉय, हमने स्वामी लगा दिए इनके आगे। 1556 में अकबर की मुगल फौजों को हराने के बाद इस राजा ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। तो किसने की थी? हेमचंद्र ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। चलिए छः नंबर देखेंगे। भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाली भारतीय नेता थे, तो कौन थे वो? वह थे राजा राममोहन रॉय। चलिए सात नंबर, किस सामाजिक सुधारक और राजनेता को प्यार से बाबा साहेब कहा जाता था? तो वह थे आपके बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी। रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग किस संगठन का एक अग्रदूत था? तो वह किस संगठन का था? भारतीय राष्ट्रीय फौज का। पल्लो आंदोलन संबंधित है, तो पल्लो आंदोलन संबंधित है तमिलनाडु से। सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ? तो जो सिपाही विद्रोह है वह हुआ अठारह सौ सत्तावन में। काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ अवस्थित है? तो जो काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य है वो है असम में। बारह नंबर देखेंगे, भारत में मैंगनीज का अग्रणी उत्पादक है, तो भारत में मैंगनीज का अग्रणी उत्पादक ओडिशा है। रबी फसल, रबी की फसल के अंत में बोई जाती है, तो कब बोई जाती है ये? यह नवंबर के आसपास या नवंबर के बाद बोई जाती है और ये मार्च अप्रैल में काटी जाती है। चलिए चौदह नंबर, निम्न में से कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती?
तो इसका जो आंसर होगा गोदावरी, क्योंकि ये नर्मदा, तापी और साब ये पूर्व वाहिनी नदियां हैं, केवल गोदावरी पश्चिमी वाहिनी नदियां है, नदी है। चलिए पंद्रह नंबर देखेंगे, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम अंश कौन सा है? तो वह है डी, आठ, आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ अक्षांश। सोलह नंबर देखेंगे, उपयोग फलन सी बराबर ए प्लस बी वाई में वाई किसे दर्शाता है? तो देखिए ये जो टर्म है ये अर्थव्यवस्था से संबंधित है और ये अर्थव्यवस्था में उपयोग फलन को दर्शाता है, जिसमें आपका जो बी है वो सीमांत उपभोग को दर्शाता है, सीमांत उपभोग को दर्शाता है। तो इसमें जो पूछ रहा है कि वाई किसे दर्शाता है, तो यह दर्शाता है सीमांत उपभोग प्रवृत्ति को। चलिए सत्रह नंबर देखेंगे, विशेष पटक योजना को वर्ष दो हज़ार उन्नीस सौ छिहत्तर में भारत सरकार के कल्याण के लिए शुरू किया गया। तो किसके कल्याण के लिए? सत्रह नंबर में ये कि अनुसूचित जाति के कल्याण के लिए शुरू किया गया। अठारह नंबर देखेंगे, जिस दर पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों से ऋण लेता है उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? Reverse repo rate. चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से सामान या मद जीएसटी के अंतर्गत छूट प्राप्त है या शून्य कर दर से या जीरो प्रतिशत प्रभावित है, प्रभारित है? तो इनमें से कौन सी चीज़ें हैं जो जीएसटी से छूट प्राप्त है? तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर सी हो जाएगा। समाचार पत्र, कुमकुम और बिंदी, रेशम कीट और खादी धागा और अंतरिक्ष यान। मगर मित्रों अभी ये पुराना है, हो सकता है अभी रिवाइज जो लिस्ट आई है उसमें ये सब भी शामिल हो गए हों। चलिए बीस नंबर देखेंगे, मनरेगा के अंतर्गत कितने दिन के लिए रोजगार उपलब्ध कराया जा रहा है? तो बीस का जो आंसर है वो है सौ, सौ दिन रोजगार की गारंटी है।
चलिए 21 नंबर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? तो इसमें असत्य है डी, वर्ष 1947 में भारत के स्वतंत्रता अधिनियम ने कॉमनवेल्थ देशों के समूह में भारत को शामिल किया। नहीं, भारत बाद में शामिल हुआ था। चलिए 22 नंबर देखेंगे, शक्तिशाली केंद्र सरकार के साथ संघीय प्रणाली से ली गई है। तो 22 नंबर में कहाँ से ली गई है? वो कनाडा से ली गई है। चलिए 23 नंबर, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष होना आवश्यक है। तो कहाँ का आवश्यक है? बी है उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश। मगर अब ये सब शर्त बदल दी गई है मित्रों, अब उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश या कोई भी सेवानिवृत्त निवृत्त न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय का मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष बन सकता है। चलिए 24 नंबर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उपराष्ट्रपति चुनावी सूची में शामिल नहीं है? यानी कि कौन लोग नहीं दे सकते हैं उनको वोट। तो 24 नंबर का जो आंसर है वो है डी, यानी 2 और 3, राज्य विधानसभा के सदस्य और राज्य विधानसभा के नामित सदस्य। चलिए 25 नंबर देखेंगे, तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायतों को बनाने का प्रावधान करता है। तो क्या बनाने का प्रावधान करता है? संवैधानिक संस्था। चलिए 26 नंबर की ओर बढ़ेंगे। माइ-, माइटोटिक सेल विभाजन के किस चरण में क्रोमोसोम एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं? तो जो 26 नंबर है एनीफेज, इस चरण में एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। 27 नंबर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा मानव वक्र प्रत्यारोपण की अस्वीकृति को रोकने के लिए प्रयुक्त होता है? तो जो है इसका आंसर वो है M L B monoclonal antibodies. चलिए 28 नंबर, जब वस्तु को वक्रता केंद्र के पीछे रखा जाता है तो अवतल दर्पण के कारण बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? तो प्रतिबिंब जो होती है वास्तविक एवं उल्टी। 29 नंबर देखेंगे, कौन सा विद्युत घटक विद्युत परिपथ और यंत्रों को संभावित हानि से बचाता है? तो इसमें जो इसका सही आंसर है वो है विद्युत फ्यूज़। आपने अपने घरों में देखा होगा कि जैसे ही वोल्टेज ज़्यादा होता है घर का फ्यूज़ उड़ जाता है, लाइट चली जाती है। चलिए, किसी भी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव निर्भर करता है, तो किस पर निर्भर करता है?
धातु की प्रकृति पर, विलयन की मोलरता पर, विलयन के ताप पर और ये सभी। तो इसका जो आंसर होगा ये सभी होगा। तो मित्रों ये थे तीस तीस साठ प्रश्न। आशा है आप लोगों को पसंद आएंगे। चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे मेरे हौसला अफजाई भी बढ़ाते रहिए, जिससे मैं और भी इसी तरह के PRACTICE SET लाता रहूं। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।